हेलो फ्रेंग्स वेलकम टू आर चैनल नेक्स्ट नाइन लाइफ और मैं हूँ आपके साथ प्राणशी राठोर बॉलिवुट की बार भी डॉल कहीज आने वाली केटरीना कैफ जल्द ही अपनी बहन इसाबेल कैफ के साथ मज़र आने वाली है केटरीना सोशल मेडिया पर अपनी स्टाइलिस फोटोस को लेकर सुर्खियों में रहती है वहीं अगर कैफ की बहन की बात करे तो इसाबेल बॉलिवुट में डेब्यू करने वाली है यदि आप इसाबेल को देखेंगे तो वो भी केटरीना की तरह होट एंड खूब सुरत नजर आती है सोशल मेडिया पर वो काफी एक्टिव रहती है और अपनी तस्वीरें अकसर शेयर करती रहती है इन तस्वीरों में अगर इसाबेल को देखोगे तो वो थोड़ी सी केटरीना से मिलती जुलती दिखती है और काफी फिट भी नजर आती है दर्श को अब आपको बता दे कि लंबे समय से इसाबेल के बॉलिवुट में एंट्री करने की बात चल रही थी खबर आ रही थी कि इसाबेल सलमान खान की जीजा यानी की एक्टर आयूस शर्मा के साथ बॉलिवुट में अपना पहला कदम रखने वाली है वही बता दे कि आयूस और इसाबेल फिल्म क्वाथा में स्क्रीन शेयर करते नजर आएंगे फिल्म का निर्देशन करन बुतानी करेंगे वही फिल्म की स्टोरी की बात करें तो क्वाथा एक सच्छी घटना पर आधारित फिल्म है जैसा कि आपको पता है कि आयूस शर्मा की ये दूसरी फिल्म होगी वही आयूस कोई पहली फिल्म लव्यात्री थी हालंकि इस फिल्म का प्रोडेक्शन सल्मान खान नहीं किया था लेकिन फिल्म बॉक्स ओफिस पर बुरी तरह फ्लॉफ हो गई थी लेकिन अब आयूश शर्मा दूसरी बार बॉलिवोड में अपनी किस्मत आजबाने वाले हैं देखते हैं कि इस बार आयूश की दूसरी फिल्म परदे पर क्या कमाल दिखाती है क्या इस बार आयूश अपनी फिल्मी करियर में कामयाब होंगे ये देखना काफी दिल्चस्प होगा एक तरफ कट्रिना कैफ की बहन इसाबेल और एक तरफ सल्मान खान की जीजा आयू शर्मा देखते हैं ये जोड़ी बड़े परदे पर क्या कमाल दिखाती है पिल्हाल के लिए इतना ही बाके की तमाम खबर जानने के लिए देखते रहें ये नेक्स्ट नाइन लैफ से प्रांशी की रिपोर्ट